हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपके लिए कृष्ण भगवान का ये पुसाख लेकर आई हूं उमीद करती हूं ये पुसाख भी आप लोगों को पसंद आएगा ये कमर से श्टार्ट हुआ है और घेरा में आकर खत्म हुआ है फिर इसका आस्तीन पिछले वीडियो में बता चुक चाहती है कि छोटे कानाजी के रूप में जैसे कि दो नंबर के कानाजी का बनाए तो उन आप इसमें टू प्लाई का दे दे टू प्लाई का उन से बिल्कुल दो नंबर के कानाजी का बन जाएगा ये छे नंबर के कानाजी का है ठीक है आईए देखते हैं कैसे बनता है सबसे पहले इसमें हम लोग 31 घर ले लेंगे 31 चैन लेने के बाद में इसे एक पार बिन लेंगे जैसे कि हर पोसाक में बिनाई कर लेते हैं इसके बाद आईए देखते हैं एक ही जगह से हमें 10 बार निकालना है देखिए ये एक हो गया अभी आठ बार निकालना है दो तीन ये आठ हो गया आठ निकल जाने के बाद में देखिए इस जगह से ये हम धागा को हटा दिये कुरुस से अलग कर दिये इसके बाद इस जगह से ये जो देख रहे हैं यहां हम इसे गुसाएंगे और इसमें इस तरह से अटेच करके और फिर इसे देखिए इस तरह से निकालने के बाद में तीन चैन हम बनाएंगे एक बनाया भी देखिए दो और ये रहा तीन तीन बनान पिर इसमें आठ हम आठ बार बना लिए बनाने के बाद इसे धागा से अलग कर दिये करने के बाद फिर देखिए इस जगह पर हम इस जगह पर हुप को डालेंगे और इसे इसमें करते हुए इस तरह से निकाल लेंगे निकालने के बाद फिर तीन चैन हम ले लेंगे एक, दो और ये रहा तिन फिर हम लोग एक घर छोड़कर ये घर को छोड़कर इस घर में फिर बनाना शुरू करेंगे इसी तरह करते हुए हम लोग पूरा गुलाई कम्प्लीट करेंगे ठीक है देखिए ये रोग कम्प्लीट हो गया है ये लाश्ट फूल है पर जोड़ेंगे ये देखिए इस जगह पर इस तरह से जोड़ देंगे और अगर आपको छे नंबर का पुसाख बनाना है तो इस कलर को दो बार दें जैसे इसमें दिया हुआ है लेकिन हम इसमें चार नंबर के कानाजी का बना रहे हैं तो इसके लिए हमें इस कलर के बाद ये कलर को जोड़ना पड़ेगा ठीक है तो जोड़ते हैं चार नंबर के कान्हाजी को बनाने के लिए हमें एक दो तीन एक बार इसमें ये कलर से हुआ दूसरे बार में इस कलर से हो जाएगा तीसरे बार में इस कलर से होगा और चौथे बार में ये चीज़ यहां आ जाएगा एक फूल आपको कम हो जाएगा हम इसमें देखें इस जगह पर हम लोग इसे जोड़ेंगे जोड़ने के बाद में यह हम इस जगह पर लियाएंगे इस तरह से और पहला फूल यहां पर बनाएंगे इसमें भी आठ रहेगा देखें इसमें चैन हम लोग यहां चार कर लेंगे एक दे चुके डिला डिला देंगे दो तीन और एक चार करने के बाद में एक जगह हम लोग एक फूल निकालें अब दूसरी स्थान पर हम लोग दो फूल निकालेंगे के लिए अिस में लोग एक पर देखें हम एक दया हम लोग लोगो एक उपे открывंसे प्यादास इसी जगह से इस तरह का एक और फूल निकाल लेंगे अब देखिए ये एक घर से हम लोग एक फूल निकालें दूसरे घर से दू निकालें फिर तीसरे घर से एक फूल निकालेंगे इसी तरह हम लोग इस पूरे लाइन को कम्प्लिट कर लेंगे अब कम्प्लिट करने के बाद में देखिए ये दूसरे लाइन तो हम बता चुके अब तीसरे लाइन में यहां हम आठ बार लिए आठ बार लेके फूल बनाएं तीसरे बार में नौ बार लेके फूल बना लेंग इसमें हम लोग 9 बार लिए ठीक है ये 8 बार ये भी 8 बार इसे हम लोग 9 बार लेंगे और इसमें हम लोग जो चैन देते हैं बीच का वो बीच का चैन हो जाएगा 5 और ये लास्ट में भी 5 हो जाएगा और लेकिन इसमें हम लोग 10 लेंगे यानि की 8, 8, 9, 10 ठीक है और इसमें बाद में चैन 5 लेंगे इसमें भी 5 लेंगे इस तर्छा हम लोग पूरा complete कर लेंगे ठीक है तो आए complete करते हैं हम लोग चुकी 6 नंबर कही हैं यह हम लोग 4 नंबर का बना रहे हैं इसलिए एक दो आगे में हम लोग 9 डालेंगे एक बार 9 डालेंगे इसमें ये एक दो हो गया, नव डालेंगे, और या नव डालने के बाद में पांच हम लोग ये चैन जो लिए हैं, पांच लेंगे ये चैन, ठीक है, तिस तरह हम लोग इसको पुरा कम्प्लिट कर लेते हैं, ये देखिए, ये बनकर तयार हो गया है, अब इसके बाद हम देखिए ये कितना बड़ा है ये छोटा है साइज में है ना तो आएए देखते कैसे बनता है कि इसके लिए हम लोग कि उनको इसमें ज्वाइंट करेंगे इसके बाद देखिए ये बिन लिए बिनने के बाद में तीन चैनल लेंगे एक दो और ये रहा तीन और फिर ये दोनों जो मैं पिछली वीडियो में बता चुकी हूं ये दोनों के बीच से निकालते हुए इसे इस तरह गिरा देंगे ठीक है इस तरह से हम लोग यहां चार बार भी नेंगे कि यह चार बार बिनने के बात यह देखे यह चार बार इस तरह से भी नहीं हो गया इसके बाद हम लोग इस्से इस जगह पर बीने थे अब इस जगह में ले जाकर बंद कर देंगे इस तरह से ठीक है अब इसके बाद फिर आगे बीनेंगे अब देखे इसे भी ले जाकर हम लोग यहाँ पर इस तरह से बंद कर देंगे और फिर अगला बीनना शुरू करेंगे तो इस तरह से आपका यह चीज यह चीज इस तरह से बनकर तयार हो जाएगा ठीक है तो इसके बाद फिर हम लोग यहाँ पर यहाँ पर पहले इस कलर के उन से एक बार बीन लेंगे एक बार पूरे इस तरह से बीन लेंगे इस तरह से यहां से निकालेंगे और यह इस तरह से करते हुए हम लोग बीच से देखिए यह इस से चैन से नहीं लेंगे हम लोग बीच से लेंगे पूरे गुलाई हम लोग कम्प्लिट कर लेंगे इस तरह से कम्प्लिट करने के बाद में एक बार हम लोग इस तरह भी नेगे ठीक है ना complete कर लेने के बाद में फिर हम लोग इसमें 8 घर लेंगे जैसे की देखे इसमें हम लोग 10 लिये हैं यह एक गुलाई complete करने के बाद देखे एक दो तीन चार पाँच छो शाथ आठ नौ दस दस लिये हैं हैं हम लोग लेकिन यह चुकी पुसाक आपका छोटा है इसलिए 8 के बाद में उसी तरह दो बार बिन लेंगे बिनने के बाद में दोनों को आधा-दा भागमें बाट देंगे बाटने के बाद फिर पुरह कम्प्लेट करके इस तरह में सिलाई कर देंगे जो कि मैं आपको पुसाक तयार हो जाएगा ये देखिए ये पुसाक आपका ये पुसाक आपका चार नंबर का है चार नंबर का पुसाक बनेगा आपका तो आपको ये पुसाक कैसा लगा अच्छा लगा लाइक करें सब्सक्राइब करें थैंक यू